तो चलिए बच्चों के पसंद पे आज मैं बना रही हूँ मशरूम Manchurian. तो मशरूम को अच्छे से दो तीन पानी से धो लेंगे, उसके बाद इसको चार पीस में काट लेंगे। उसके बाद इसमें मैं डाली हूँ मैदा और थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर। मैदा और कॉर्नफ्लोर दोनों इसलिए क्योंकि सिर्फ़ कॉर्नफ्लोर डालेंगे तो बहुत ज़्यादा वो चिम्मड़ हो जाएगा मतलब बहुत ज़्यादा टाइट हो जाएगा। उसके बाद फिर नमक डाली हूँ, चिली फ्लेक्स डाली हूँ और दो तीन मिनट के लिए छोड़ दी हूँ, ज़्यादा देर नहीं छोड़ेंगे। नहीं तो मशरूम में पानी मतलब कि नमक डाले हैं तो पानी छोड़ देगा। उसके बाद थोड़ा थोड़ा करके फ्राई कर लेंगे और एक एक करके ही फ्राई करेंगे, एक साथ अगर डालेंगे तो ये सारा चिपक जाएगा। उसके बाद कढ़ाई में जो एक्स्ट्रा तेल था उसको निकाल दी हूँ, उसमें मैं लहसुन डाली हूँ और प्याज डाली हूँ। हरी सब्ज़ी इसलिए नहीं डाली हूँ कि बच्चे जो है वो निकाल लेते हैं, निकाल के फेंक देते हैं। तो इसमें बस मशरूम भी डाल दी हूँ, जब प्याज का कलर थोड़ा चेंज हुआ है तो। उसके बाद soya sauce, green chilli sauce, red chilli sauce, Schezwan chutney थोड़ा सा मैं डाली हूँ और थोड़ा सा मैं विनेगर डाली हूँ, एक चम्मच के लगभग, आधा चम्मच शेजवान चटनी, बाकी सब एक एक चम्मच। थोड़ा सा नमक डाली हूँ क्योंकि नमक हिसाब से डालिएगा, क्योंकि सॉस में भी नमक बहुत होता है और पकौड़े तल, तलते समय जो नमक मैं डाली थी तो वो भी नमक था। और इतना थोड़ा सा ड्राई निकाल ली हूँ क्योंकि बच्चों को ड्राई भी बहुत पसंद आता है और जो बचा हुआ था इसमें चिपक का हुआ था उसी में मसाले का फ्लेवर आता है और इसी में मैं थोड़ा सा और मैं डाल दी हूँ कॉर्नफ्लोर और उसके बाद फिर इसको मिक्स करके डाल दी हूँ और हिसाब से थोड़ा थोड़ा करके पानी डालिएगा क्योंकि कितना ग्रेवी चाहिए। अगर एक साथ ज़्यादा डाल देंगे और अगर बहुत ज़्यादा पतली हो गई तो भी मज़ा नहीं आएगा, तो इसलिए थोड़ा थोड़ा करके मैं पानी डाल रही हूँ। उसके बाद देखिए ये ड्राई जो था इसके ऊपर मैं थोड़ा सा तिल छिड़क दूँगी और बच्चों का तब तक ये पकौड़े टाइप का हो जाएगा क्योंकि ये बच्चों को बहुत पसंद आता है। उसके बाद फिर ये जो हमारा जो है वो बन गया है, अच्छे से उबाला गया उबाला गया था तो बन गया। इसके ऊपर तिल मैं डाल दूँगी क्योंकि और इसको मिक्स कर दूँगी ताकि छोटे वाले को पता नहीं चले कि मम्मी क्या डाली।